आज की वीडियो में हम देखने वाल हैं कि GST के RCM कैसे सेट करते हैं अब GST पे RCM एपलिकेबल होता है यह तो आप सबी को पता ही होगा अगर आपको पता नहीं है तो नीचे कमेंट में लिख देना हम जो हम GST के RCM के उपर अलग से एक वीडियो करतेंगे अब जिस ट्रांज पे RCM एपलिकेबल होता है GST में उसे जो बुक्स में कैसे रेकॉर्ड करते वो देखेंगे तो दो चीजे होती है एक होता है पुर्चेस के अंदर बिल्स और दूसरा होता है एक्सपेंस दोनों तरीके से आप आपके खर्चे भुक कर सकते हैं तो बिल्स से के थ्रू जब रचेब बुक रहे होँ तब आर स्थे में कैसे अपलाई करते तो देखते हैं मान लीजिए आपको मिला है किसी ना press अपर अडिवस्टे में व्याइद्さ कर लिया लॉयर ओविसली का भूज को होगा क्योंकि उसको लेना नहीं जिजटेशन बट ऐसा हो सकता है कि जो रेजिस्टर वेंडर उस पे भी आर सीम लगता है मेक्स नो दिफरेंस कोई फरक नहीं पड़ता जैसे चिटीट में कोई भी होने तो आप आर सिम लगा सकते हैं इसे नोमली फेल करते हैं उसे फिल करना है चेंज डिफरेंस जो है वह यहां पर जो अ तो यह टाक्स के अंदर से रिवस्ट निकल जाएगा इसको अगर मैं टिक करता हूं तो इसमें रिवस्टाज आ जाता है ठीक है तो मानलों आपको लॉयर का बिल में लाए 25,000 का तो यह बिल नमबर में डाल देता हूं यह नमबर हो गया बिल का इसमें डेट डाल देता हूं आज की डेट डाल रहा हूं ठीक है यहां पर आइटम डिस्क्रिप्शन में उसके बिल पर जो भी लिखके आया है वो सारी डीटेज हमने यहां पर फीड कर दी अकाउंट कंसल्ट एंट एक्सपेंस से लेक्ट कर लिया रेट 25,000 अब लॉयर को पे करना है अपने 25,000 ठीक है बिल का टोटल देखो 25 रहा ठीक है जैसे बाकिये बिल्स में आप GST लगा के इंपूट क्रेडिट लेते हो तब बिल का टोडल रेट के अमाउंट से बढ़ जाता है यहां पे 25,000 रहा बिल का टोटल इसे बढ़ेगा नहीं क्योंकि अपने लॉयर को जो है यह अपना इंट्री पास हो जाएगी अब देखो यहां पे नीचे जर्ल इंट्री है अब जिसे अकाउंट समझता है उससे यह समझ जाएगा और नहीं समझता है उसको अलग तरीके से समझाता हूं जर्ण लेंट्री में देखो क्रेडिटर हो गया क्रेडिट 25,000 जो मुझे भी लेना है इसलिए रिवर्स चार्ज इंपूट टैक्स बट नॉट रिवर्स चार्ज टैक्स इंपूट बट नॉट इस यह एसेट का लेजर है 4500 रुपे यह मेरा एसेड बन गया यानि मेरा ITC बन गया ठीक है तो जब तो जब 3B में हम चेक करेंगे तब यह आटमाटिक सब्सक्राइब और इसी का क्रेडिट भी लेना है तो वेंडर का जो बिल है उस पर 25,000 करना है और उपर जो है वो अलग से लग रहा है और अपने अपनी जगह पे अपने अपने लेजर में जाकर आपने को कुछ करने की जरूरत नहीं है अब GST फाइलिंग में जब आप ज जाएगा जहां पर अपने को आपके लॉयर का बिल दिखेगा ठीक है यह अपने आप अपनी जगह पर आगया यानि आपके आउटपुट लियाबिलिटी में एड हो गया और इसका क्रेडिट भी लेना है तो रिवर्स चार्ज इन्वर्ड सप्लाइज लाइबल टो रिवर टो लगाते मर्क यृफ साइब आपके एकश्फेंशर कर से लगाते सब्स.? टो मैं आपको यह अप्शन दिखता है यहां पर देखिएuju इस ट्रांजेक्शन एप्लिकेबल फर रिवर्स चार्ज इसे आप सिलेक्ट करोगे सारी चीज़ें हो जाएंगे अब तीसरी चीज़ होती है बैंकिंग के तुरू जब आप कैसे रेकॉर्ड करोगे तो मानलो आपने डिरेक्ली लॉयर को पे कर दिया है उसे बिल रेकॉर्ड ग्रांट एक्सपेंस अकं एक्सपेंस अगया है आप इससरी्ट करनां परना जाता है और इसके दिखने से पर आपको टैक्स लगता है और इसे सेव करोगे तो सारी से वैसी हो जाएगी अब मानलो मैं वेंडर नहीं सेलेक करता हो तो भी फरक नहीं होता कुछ बाकि सारी चीजे जो है वह अपने आप वैसी की वैसी रहेगी तो इससे मैं सेव करूंगा तो जर्नल एंट्री जैसे अम बैंक क्रेडिट हुआ और आउटपुट लाइबिलिटी में एड हो गया क्रेडिट पे और आपका आइटीसी जो है वह डिट हो गया उसने पच्चीस अजार उन्तालिस रुपया पे जीएस्टी कैल्पिलिट करें जोहु गुरू की तरफ से अब सभी को टाटा झाल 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 झाल